पुनर जनम या आफ्टर लाइफ दोस्तों आप भी इसके बारे में जरूर जानना चाहते होंगे जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पुनर जनम के उपर हमेशा सही कन्फूजन रहा है कुछ लोग इसे मानते हैं तो कुछ लोग नहीं मानते अगर हम साइन्स की बात करें तो साइन्स को अब तक इस पर भ्रहम ही है पर दोस्तों साइन्स सब कुछ नहीं समझा सकती खासकर जीवन और मुर्टिस से लेटे चीज़ों पर साइन्स हमेशा सही कन्फूज रहे हैं हाला कि कुछ ऐसे साइन्स टिस भी हैं जिनों इन बातों को सच माना है पर फिर भी साइन्स जिन चीज़ों को नहीं समझा सकती उसे स्प्रिचुएलिटी यानिक अध्यात्मिक्ता से समझा जा सकता है मैं science से इंकार नहीं कर रहा हम पर इस चैनल पर हम आपको science से भी आगये की बाते बताते हैं तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं जैसा कि हम जानते हैं हिंदू धर्म के अनुसार मनुष्य का सिर्फ शरीर मरता है आतमा कभी नहीं मरती यानि कि आतमा अमर है इसी प्रकार बौध धर्म के मुताविक यह जन्म और मित्यू का चक्र एंडलेस होता है जनी कभी न खत्म होने वाला अगर आप कर्म यानि मनुष्य के अच्छे बुरे कर्म में विश्वास करते हैं तो आप ही जानते होंगे कि अगर हम अच्छे कर्म करते हैं तो हमें इंसान का जन्म मिलता है पर यदि इंसान बुरे कर्म करता है तो उसे किसी ना किसी जानवर की रूप में जन्म मिलता है एक माननेता के अनुसार, आत्मा को तब तक किसी जानवर की रूप में रहना पड़ता है, जब तक उसके पाप कर्म, उसके पूर्णी कर्म से पूरी तरह से बैलन्स नहीं हो जाते हैं, इसके बाद ही आत्मा वापस मनुष्य की रूप में जन्म ले पाती है आत्मा एक शरीर को छोड़ कर दूसरे शरीर के रूप में जन्म लेती है, इसी को पूर्णी जन्म, री इंकार्नीशन या आफ्टर लाइब भी कहा जाता है ये तो सभी जानते हैं कि नया जन्म लेने के बाद इंसान को पिछले जन्म का कुछ भी याद नहीं रहता लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जिने पिछले जन्म की बाते याद रह जाती हैं और ऐसे लोग दून्या में बहुत ही कम होते हैं आज मैं आपको एक ऐसी घटना के बारे में बताऊंगा जो बिल्कुस सची है तो दोस्तों इस वीडियो को अंतितर जरूर देखेगा ताकि आपको सब समझ में आ सके और आपके मन में उनर जनम को लेकर जो डाउट सें वो पूरी तरह से क्लियर हो सकें मैं इन बातों को सैंटिफिक वे में भी प्रूफ करूँगा ये घटना है आगरा में रहने वाले एक पोस्ट मास्टर पियन भारगव की जिनकी एक बेटी थी जिसका नाम मंजू था मंजू ने धाय साल की उम्र में ये कहना शुरू कर दिया था कि उसके एक नहीं बलकी दो घर हैं और उसने इस बात को अपने परिवार वालों को भी बताया पहले तो किसी ने उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया पर जब वो लड़की आगरा में स्थित एक घर को कहने लगी कि ये घर मेरा है तो उसके परिवार वाले उसे उस घर में लेकर गए उस घर के मालिक से बात करके मंजु ने उन्हें कुछ ऐसी चीज़े बताई जो सिर्फ उस घर के लोगों को ही पता थी बाद में पता चला कि उस घर के मालिक के एक रिष्टिदार का निधन उनिस सबावन में हुआ था उसने ही मंजु के रूप में दुबारा जन्म लिया था ऐसा ही एक इंसिडेंट है रश्या में रहने वाली टैटी वैलु का जो बचपन से ही 120 लैंग्वेजिस जानती थी उनके मुताबिक उन्होंने ये भाषाएं पिछले जन्म में सीखी थी ये कहानिया सुनकर शायद आपको लग रहा होगा कि ये सब मन गड़नत है और दोस्तो विश्वास कीजिए ये दोनों कहानिया बिलकुत सच्ची है अब मैं आपको scientific way में भी पुनर जन्म को साबित करके दिखाता हूँ दोस्तो आत्मा क्या है? दरसल आत्मा एक प्रकार की एनरजी है जो हमारे शरीर को functional रखती है आत्मा को भी एनरजी माल लिया जाए तो Albert Einstein की एक थियोरी की मताबिक इस concept को आत्मा के case में लगाने पर जी साफ हो जाता है कि आत्मा कभी destroy नहीं हो सकती यानि कि खत्म नहीं हो सकती इसको भी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में transfer किया जा सकता है यानि कि एक शरीर से दूसरे शरीर तक अब तो शायद आपको यह बात clear हो रही होगी क्योंकि यह science का बहुत ही basic सल्ला हो है जिसे law of conservation of energy भी कहा जाता है इसी बात पर research करते हुए American doctor Stuart Hemeroff और British physicist Sir Roger Penrose ने quantum theory of consciousness डेवलप की जिसके मताबिक आत्मा यानिके हमारे brain cells में मौजूद microtubules में stored information इस experiment में थाबित हुआ कि जब इंसान मरता है तो microtubules अपनी quantum state खो देते हैं यानि कि उनकी मातरा कम हो जाती है और उन्होंने ये भी कहा कि after death information stored within microtubules is not destroyed in fact it cannot be destroyed it just dissipates to the universe इसका simple language में यही मतलब है कि आत्मा इंसान की मौत के बाद भी नश्ट नहीं हो सकती it cannot be destroyed अब मैंने आपको दो scientific way में यह बात समझा दी अब इसे मानना या ना मानना यह आपके उपर है तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो like और share ज़रूर कर दीजीगा हमारे चैनल अभी नए नए है तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजीए मैं हर दो दिन मैं ऐसे इंट्रस्टिंग वीडियो सब्रोड करने वाला हूं तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे है धन्यवाद